के बाद मेरे पाप धुल गए, मेरा शरीर निरोगी हो गया, तो जीवन में अनंत समय तक भी मैं अपनी पत्नियों को कभी भी धोखा और गद्दारी नहीं करूंगा। देखिए, गलती हो जाए, पाप हो जाए, भगवान के मंदिर जाकर के पहले उसको धोने की कोशिश करो। काम बनाने के लिए बाद में बोलो भगवान से। सबसे पहले तो कान पकड़ के ही प्रणाम करो भगवान को, क्षमा करो प्रभु, मैं अपराधी हूं, मैं दुर्गुणी हूं, मैं दुराचारी हूं, तुमसे कुछ भी छुपा नहीं है, फिर भी मैं बता रहा हूं भगवान मुझे कल सदाचारी बनाओ, मुझे सद्गुणी बना दो, क्योंकि मुझसे रोज पाप हो जाता है, मुझे पापों से विरक्त कर दो, मेरे हाथों से, मेरे मन से, वचन से, कर्म से प्रभु मुझे सद्गुणी सदाचारी बनाकर मुझसे सत्कर्म करवा लो और मुझे समाज की और आपकी सेवा करवा लो। मुझे यही वर दो, मुझे यही वर दो, मुझे यही वर दो। ये मंदिर में जाके कहो बंधुओं, तब तुम भगवान के भक्त कहलाओगे। नौकरी, पैसा, रोटी, मकान, कपड़ा मांगोगे तो नौकरी भगवान के भगत नहीं। ये सारी चीज तो भिखारी मांगता है। रोटी, कपड़ा और मकान ये भिखारी का काम है, भक्तों का काम ये नहीं होता। भक्त वही है जो भगवान से अपना प्रायश्चित मांगता है, अपनी अच्छाई मांगता है, अपनी बुराई छोड़ने का संकल्प करता है, वो तो भक्त है और वही शिष्य है। मेरा मेरा ये हो जाए, वो हो जाए, वो हो जाए, ये हो जाए, ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए, ये सब आडंबर मत करो। इष्ट के पास में अपने कर्म करते चले जाओ। अंतर्यामी भगवान को क्या नहीं समझता है? भगवान सब कुछ जानता है, तुम्हें कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं है। भगवान को जो लगता है तुम्हें वो देता ही रहता है और देकर बदले में कभी कुछ नहीं लेता है। तो फिर बार बार क्यों मांगते रहते हो, बताओ तो सही। अच्छा बताओ, तुमसे बदले में भगवान ने क्या मांग लिया, मुझे आज तक बताओ। है? तुम्हारा मामा तुम पे उपकार कर दे ना, उसका बदला चाहता है। साला कर दे, साला चाहता है। जीजा कर दे, जीजा चाहता है। कोई भी तुम्हारा उपकार कर दे, उसका बदला चाहता है। केवल ही केवल ही भगवान इतना महान है कि वो उपकार का बदला कभी नहीं चाहता है। इसीलिए वो सबका हीरो है, सबसे बड़ा है, सबसे महान है। समागतेन पुण्या भगवते शिव शंकर। आज भगवान शंकर ने चंद्र देवता को कहा, चिंता मत करो, तदगते निरोगम भूत्वा न सर्वेश भक्तिनाम, तुम्हारी भक्ति से मैं प्रसन्न हो गया हूं। देखो, तुम्हारी भक्ति से मैं प्रसन्न हो गया हूं। मेरी जटा से जो गंगा निकली है उसके धारा में बैठ जाओ और तुम स्नान कर लो। भगवान की जटाओं से जो गंगा बह रही थी, चंद्र देवता ने उस गंगा की धारा में अपने शरीर को स्पर्श करवाया। गंगा के स्पर्श से प्रभु ने चंद्र देवता के शरीर को निरोगी करने का वचन किया। पर भगवान शंकर कहते हैं, देखो चंद्रदेव, तुम्हें दक्ष प्रजापति ने श्राप दिया है, इसीलिए मैं पूरी तरह से तुम्हें स्वस्थ न करते हुए मैं तुम्हें केवल तुम्हारी भक्ति का फल ये दूंगा कि तुम दक्ष प्रजापति के श्राप से भी प्रभावित रहोगे और तुम्हारी भक्ति से शंकर जो प्रसन्न हुआ, मैं जो प्रसन्न हुआ हूं, मेरे वरदान से भी प्रभावित रहोगे। कुल मिलाकर तुम्हें रोग नहीं सताएगा। हे चंद्र देवता, दक्ष प्रजापति ने जो श्राप दिया है उससे तो तुम रोज घटते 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 चौदह दिन तक तुम्हारा शरीर घटेगा, और मेरी भक्ति जो तुमने की है उससे फिर से तुम्हारा शरीर चौदह दिन बड़ा होगा। कुल मिलाकर तुम बढ़ते रहोगे और घटते रहोगे। भगवान शंकर ने चौदह दिन का कहा, पंद्रहवां दिन होता है अमावस का। भगवान शंकर की बात सुनकर चंद्र देवता ने कहा, प्रभु अमावस और पड़वा ये दो दिन में कहाँ जाऊंगा, घटूंगा या बढ़ूंगा ये तो बता दो। तो भगवान शंकर ने कहा, ना ही तो तू चंद्रमा दो दिन घटेगा ना बढ़ेगा, तेरा दो दिन एक जैसा स्वरूप रहेगा, और जो स्वरूप तेरा एक समान होगा वो मेरे माथे में गंगा के पास में सुशोभित हो जाएगा। चंद्रमा को भगवान ने जटाओं में सुशोभित कर लिया। अमावस और पड़वा का चंद्रमा किसी को प्रिय नहीं है, इसलिए प्रभु ने उसको अपने पे धारण किया। समाज में जो किसी को प्रिय न हो, अगर वो भगवान का हो जाए तो भगवान उसे सिर पे चढ़ा लेता है। तो मेरे प्यारे बंधुओं, कोशिश करो कि भगवान के चरण प्राप्त हो जाएं, और जब प्रभु के चरण प्राप्त हो जाते हैं तो भगवान सिर पर बिठा लेता है, क्योंकि भगवान की यही तो खुदाई है, इसलिए तो वो खुदा है, इसलिए तो महान है। प्रभु के चरण रज को जो प्राप्त कर ले सदाचार से, भगवान उसे जटाओं में बंद कर लेता है। गंगा को जहां धारण किया वहां चंद्रमा को धारण किया। कहा महाराज दो दिन में नहीं दिखूंगा, तो भगवान ने कहा जो शंकर की भक्ति करेगा उसे अमावस और पड़वा को भी चंद्रमा का दर्शन हो जाएगा। तदगतेन मुखम मुखानाम दर्शनम पुण्य अमृता यथा। तो भैया अमावस और पड़वा का चंद्रमा शंकर की जटाओं में है। जिनको भी दर्शन करना हो भगवान शंकर का दर्शन लीजिए, फ्री में ही चंद्रमा का दर्शन हो जाएगा। आज भगवान चंद्रमा का दर्शन अनंत हुआ। चंद्रमा का रोग पंद्रह दिन बढ़ता था, पंद्रह दिन कम होता था, पर कोई तकलीफ नहीं। उसी समय चंद्रमा से भगवान शंकर ने पूछा, हे चंद्रदेव, तुमने जो भक्ति की उसका फल तो मैंने तुम्हें दे दिया, पर भक्त जो मेरा अच्छा होता है उससे एक और कामना मांगनी चाहिए, तुम मुझसे कुछ तो मांग लो। भगवान देखो डबल दे रहे, एक तो कर्म का फल दिया और ऊपर से अपनी दया का भाव दिखा रहे। ये भगवान का ही तो प्रेम है, ये धर्म है उनका भगवान का। याद रखें, भगवान का धर्म होता है, याद रखिए। सब्जी तुम किसी सब्जी वाले से रोज खरीदो, हरी मिर्ची और कोथंबीर रोज फ्री में देता है। सही बात है कि नहीं? हाँ हाँ, सब्जी रोज खरीदिए, रिश्ता जब अच्छा हो जाता है तो हर रोज कुछ न कुछ फ्री में मिलता है।
सही बात मिलता है।
चंद्र देवता का रिश्ता शंकर के साथ में बढ़िया हो गया, तो शंकर भगवान ने कहा तुम्हारी भक्ति का जो तप का जो फल है वो तो मैंने दे दिया, अब एक और मांग लो जो तुम्हें मांगना है वो भी मैं तुम्हें दूंगा। तो चंद्र देवता ने कहा प्रभु मुझे जो मिलना चाहिए था वो मिल गया है, अब मुझे केवल एक ही इच्छा बाकी है कि जब आप संसार में अपनी शक्ति, अपनी भक्ति और अपने तेजस्वी ज्योति से प्रकट हो गए हो, तो मेरे जैसे कितने गद्दार अपनी पत्नियों को धोखा दे रहे हैं, उनका कल्याण कैसे होगा प्रभु? इसलिए आप ऐसा कीजिए, अपनी ज्योति का एक असीर स्वरूप यहाँ स्थान कर दीजिए। जो प्राणी आकर आपका दर्शन करेगा, आपका छह महीने ध्यान करेगा, उस प्राणी को भी आप माफ कर देंगे और वो भी शुद्ध हो जाएगा। ऐसा कह के चंद्रमा ने भगवान शंकर को वहाँ पर विराजमान होने के लिए कहा। तो शंकर कहने लगे, मैं अपने नाम से नहीं, मैं तुम्हारे नाम से विराजमान हो सकता हूँ, मुझे मेरा नाम नहीं चाहिए, तुम्हारा नाम करोगे तो मैं विराजमान हो जाऊं। उसी समय चंद्रमा का एक रजेक्ट नाम पड़ा था भाई खाते में, रजेक्ट नाम। रजेक्ट नाम कौन सा होता है? जो तुम्हारे कुंडलियों में होता है कि नहीं, कुंडली में जिसे कोई बोलता नहीं कुंडली के नाम को, बिरले लोग होंगे जो कुंडली का नाम बोलते हैं। कुंडली में अलग नाम रहता है, बोलने चालने का अलग। तो चंद्रमा का असली नाम है सोमदेव, सोम देव।
देव
तो भगवान शंकर ने कहा अपना नाम दे दो, जो रिजर्वेशन में पड़ा है, जिसे कोई जानता ही नहीं है, और जिसे जानता नहीं उसका जान मैं करवा दूंगा, सारी दुनिया को पहचान मेरी है। तो भगवान ने उसी समय चंद्रमा के उस गुप्त नाम को धारण कर लिया। आधा नाम चंद्रमा का, आधा अपना, दोनों का नाम जोड़ के उधर से सोम आया, इधर से नाथ आया, कुल मिला के कुल मिला के हाँ, बोलिए सोमनाथ महादेव की शंकर भगवान
सोमनाथ। जय हो, की जय हो।
हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे। हर हर
महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे।
हर हर
महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे।
हर महादेव
शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे। हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे।
काशी अमरनाथ गंगे, काशी विश्वनाथ गंगे।
काशी अमरनाथ गंगे, काशी विश्वनाथ गंगे।
हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे।
हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे। हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे। हर हर
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम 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 नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे।
हर हर महादेव शंभू काशी विश्वनाथ गंगे, हर हर महादेव शंभू काशी विश्वनाथ गंगे, हर हर महादेव शंभू काशी विश्वनाथ गंगे। ओम नमः शिवाय, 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 ओम नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
देखिए, चंद्र देवता ने बिना खाए पिए छह महीने किया, आप दो मिनट तो कर लो, हाँ? और भगवान का पूरा होके कर लो, आधा अधूरा मत करो, पूरा हो जाओ। हाथ ऊपर कर लीजिए तो पूरे हो गए। हाँ, ये बात, ये समर्पण आसन है, समर्पण। ओम नमः शिवाय, ओम।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः
शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
हर हर भोले नमः शिवाय,
हर हर बोले नमः शिवाय,
हर हर भोले नमः शिवाय।
हर हर बोले नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय,
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय।